नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जसवीर और ये है हमारी दूसरी वीडियो। तो हम कुछ कॉमन टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बना रहे हैं जिसके ऊपर कि थोड़ा सा हाईलाइट होना बहुत ज़रूरी है। तो आज का जो टॉपिक है वो है कि mileage या जान। आजकल हर कोई मतलब गाड़ी तो ख़रीदना चाहता है, लेकिन ये नहीं सोचता कभी भी कि भाई मैं मेरे लिए mileage ज़्यादा ज़रूरी है या मेरी और मेरे परिवार वालों की जान। उन सबको दरकिनार करके, उन सबको एक साइड रख के हर कोई बस एक गाड़ी खरीद रहा है जो कि देखने में अच्छी हो और उसकी mileage अच्छी हो, चाहे उसकी safety रेटिंग ज़ीरो हो, घटिया हो, वन, कुछ भी नेगेटिव में भी होगी तो भी उसे ख़रीद लेंगे, बस mileage ज़्यादा होनी चाहिए। तो क्या mileage इतनी ज़्यादा ज़रूरी है? क्या mileage से इतना कुछ आप अचीव कर लोगे कि एक किसी एक इंसान की जान वापस ला सको? अगर हम ऐसा कुछ अचीव ही नहीं कर सकते तो फिर हम mileage mileage चिल्ला क्यों रहे हैं? हम केक काटते हैं, हैप्पी बर्थडे अपने बच्चों का मनाते हैं, पेरेंट्स का मनाते हैं, लेकिन जब उन्हें बाहर लेके जाने की बात होती है तो हम एक बार नहीं सोचते कि मैं एक ऐसी गाड़ी लेके आ रहा हूँ जिसमें मैं इन सबको बैठा के बाहर लेके जाऊँगा और जो कि safety रेटिंग में बिल्कुल ज़ीरो है। कम से कम इन चीज़ों पे ध्यान तो दो। क्या वो साल के बचाए हुए चार पाँच हज़ार या छः हज़ार रुपये से ज़्यादा का नहीं बचेगा? जिनकी बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंट ड्राइविंग है उनकी बात अलग है, लेकिन चार पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा साल का नहीं बचा पाओगे। तो उन चार पाँच हज़ार के बदले आप सौदा कर लेते हो ज़िंदगी का। और फिर उस पर पता कैसा कैसा तर्क देते हैं, उस पर ऐसा कहेंगे कि भाई हम तो स्लो चला लेंगे। अरे मेरे भाइयों, स्लो कितना चलाओगे? पचास साठ तो चलाओगे। जो safety रेटिंग जो टेस्ट होती है, गूगल करके देख लेना, चौंसठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे क्रैश करके देखा जाता है उन्हें। मात्र चौंसठ, चौंसठ से स्लो क्या बीस पे चलाओगे क्या गाड़ी लिए? तो तो थोड़ा सा दिमाग लगाओ, घर वालों के बारे में सोचो, अपने बारे में सोचो कि जान ज़्यादा ज़रूरी है। अगर सिर्फ फैमिली कार है, ठीक है, पूरे साल में पाँच छः हज़ार किलोमीटर चल रही है, वो भी mileage की बात कर रहे हैं। mileage की बात तो उनकी ठीक लगती है जो साल में बीस बाईस पच्चीस हज़ार किलोमीटर चला रहे हैं, उससे भी ज़्यादा चला रहे हैं, उनके लिए तो mileage एक तरफ मैं कहूँगा कि हाँ मैटर करती है। लेकिन उनके लिए भी अगर कोई बीस पच्चीस हज़ार किलोमीटर चला रहा है तो इसका मतलब है कि वो उसे अफोर्ड कर सकता है और उसकी इनकम इतनी है। तो मैं तो उनसे भी कहूँगा कि आप सेफ़ गाड़ी खरीदो, हर रेंज में सेफ़ गाड़ी है। लेकिन जो ये फैमिली कार है ना, ये दस हज़ार से कम चल रही हैं, घर में खड़ी रहती हैं, वीकेंड पे निकलती हैं, और उनमें भी mileage अगर देखी जाती है तो भैया चाहे बुरा मानो, लेकिन आपकी औकात गाड़ी की नहीं है, आपने ज़बरदस्ती गाड़ी ले रखी है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ कर लो और चले जाओ। दस हज़ार किलोमीटर गाड़ी चल नहीं रही, ठीक है, और आप लेके बैठे हो mileage वाली गाड़ी, तो इसका मतलब है कि वो आपकी जेब से बाहर है। तो थोड़ा सा ध्यान दो, जान के बदले mileage का सौदा मत करो।
बस इतना ही इस वीडियो को क्लोज क्लोज करूँगा। थोड़ा सा ध्यान देना, जब भी गाड़ी खरीदने जाओ safety रेटिंग ज़रूर चेक करो, ठीक है। और ये ध्यान में रखो कि 60 किलोमीटर चौंसठ किलोमीटर की स्पीड पे ही safety रेटिंग चेक हुई है गाड़ी की। अपने घर वालों का ध्यान रखो, उनके बारे में सोचो, अपने बारे में सोचो। एक बार जान जाने के बाद वापस नहीं आती। कुछ मेजर इश्यू होने के बाद कोई अगर बॉडी पार्ट किसी का ख़राब हो जाता है तो वो वापस नहीं आ सकता। तो इन चीज़ों का ध्यान रखो। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में।